हरि ओम श्री सदगुरु परमात्मने नमः। ओम श्री हरि परमात्मने नमः। नमस्कार के साथ आप आपके चरणों में वंदन करता हुआ मैं आप सभी का आपकी अपनी Vedic Siddhi यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। हमने मोदी जी के जन्मदिन पर एक बहुत ही अच्छी धार्मिक आध्यात्मिक विवेचना की मोदी जी की, वो कौन सी उपासना करते हैं वो बात की। अब आज के यह वीडियो में हम बात करेंगे कि हिमालय में उनके रहस्यमय साल कैसे बीते, कहाँ पे उन्होंने साधना की थी, किस प्रकार की ईश्वरीय आराधना साधना उपासना करते हैं वो, आ, उनकी वाक शक्ति, वाक चातुर्यता, बोलने की शक्ति इतनी पावरफुल, इतनी शक्तिशाली कैसे है, उनके जो शत्रु रहते हैं आ, उनका कुदरती तौर से नाश कैसे हो जाता है, और पहले भी वो कैसे एकांतवास में जाके साधनाएं करते थे, और उनके मुख से जो कुछ बातें कही गई है उनकी बात करेंगे। तो देखिए, तीन साल मोदी जी ने हिमालय में गुजारे थे साधना करते हुए, और जो खास साधु संत महात्मा है उनमें से एक साधु संत महात्मा ने यह बात निश्चित तौर पर बताई है कि मोदी जी अपने युवा काल में तीन साल जो हिमालय में थे उसमें से दो साल उन्होंने केदार घाट स्थित गरुड़ चट्टी या गुरुड़ चट्टी करके जगह है, वहाँ की हनुमंत गुफा, हनुमान गुफा में वो रहे थे। वहाँ पे काफ़ी साधु संत महात्मा के उनको आशीर्वाद प्राप्त हुए थे, मार्गदर्शन प्राप्त हुआ था, जिस मार्गदर्शन का उपयोग करके मोदी जी ने उच्च आध्यात्मिक साधना की थी। अब देखो, वो साधु संत महात्मा के जो भी आशीर्वाद प्राप्त हुए और वो ईश्वरीय शक्ति जो है वो मोदी जी की हर हमेश रक्षा करती है। कोई भी विरोधी ताकत या नकारात्मक शक्ति जो है वो उनको कभी भी विचलित नहीं कर सकती। मोदी जी जो है वो हर रोज सुबह वो सारी शक्ति जो है उनका पुनर्जागरण करते हैं, ये ज़रूरी है बहुत। अब देखिए, सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ तो ये आ, ताल ठोक के इसलिए बता सकता हूँ क्योंकि हरि गुरु, गुरु हरि कृपा से मुझे भी जीवंत गुरु प्राप्त हुए हैं। उनसे गुरु शब्द, गुरु वचन दीक्षा प्राप्त हुई है। एक पद्धति रहती है उपासना की जो मैं खुद हर रोज करता हूँ, तो और उनसे पता चलता है कि कितनी पावरफुल शक्ति रहती है वो। अब आमतौर पे और सबको पता है कि मोदी जी जो फेमस है, ठीक है, तो वो अपनी वाक चातुर्यता के कारण कि बहुत ही अच्छा बोल लेते हैं वो। किसके कारण? तो जो दस महाविद्या है, ठीक है, अभी आप हरिद्वार चले जाओ, ठीक है, कनखल में जो शंकर भगवान का मंदिर है कनखल में, पार्वती जी का वहाँ पे गौरी, जहाँ पे सती माता के तौर पे उन्होंने अपना देह त्याग किया था, ठीक है, वहाँ पे दस महाविद्या का मंदिर है। तो दस महाविद्या जो शक्ति है उसमें से जो नौवीं मातंगी माता है, नील सरस्वती से भी जाना जाता है, उनकी जो साधना आराधना है उनके कारण मोदी जी की वाक्चातुर्यता बड़ी ही मधुर और बड़ी ही पावरफुल इफेक्टिव है। अब उनके शत्रु कुदरती तौर पे नष्ट कैसे हो जाते हैं, तो वो ऐसा माना जाता है और ऐसा सत्य ही होगा कि कोई तो ऐसे ऋषि मुनि साधु संत महात्मा है कि जिन्होंने बगलामुखी उपासना सिद्ध की रखी है और वो सारी जो शक्ति है, ठीक है, वो सारी शक्ति मोदी जी को अर्पण कर रहे हैं। देखो, संकल्प में बहुत शक्ति रहती है। कभी किसी ऑडियो वीडियो में बनाऊंगा, पब्लिश करूंगा उसके ऊपर भी, पर जो धर्म के मार्ग में चलते हैं, आध्यात्मिक मार्ग में चलते हैं, साधनाएं करते हैं, उनको ये सब अच्छे से पता है। और लोगों को शंका होगी, पर वैदिकसिद्धि के साथ जुड़े रहिएगा, सारी चीज़ें एक के बाद एक में बताता रहूँगा। तो बगलामुखी माता जो है उनकी पूर्ण कृपा मोदी जी पे है निश्चित तौर पे। अब देखिए, मोदी जी ने पहले साक्षात्कार में, ठीक है, आ, बहुत सारे इंटरव्यू में यह बताया है कि वो जब युवा अवस्था में थे तब वो काफ़ी साल ऐसा सिलसिला चला था, वो मुख्यमंत्री गुजरात के नहीं बने थे उस समय पे, कि दिवाली के टाइम पे सब लोग उत्सव सेलिब्रेशन में रहते हैं, घर पे जाते ये करते हैं, तब मोदी जी बहुत बार वो तीन दिन पाँच दिन के लिए साधना करने के लिए चले जाते थे निर्जन एकांत जगह पे, ठीक है। ये गणेश मंत्र साधना का मैंने वीडियो पब्लिश किया, उसमें लिखा है ना कि गणेश जी का मंत्र साधना और उनको सिद्ध करना हो तो एकांत निर्जन जगह पे जाओ। तो मोदी जी वहाँ पे जाते थे, दिव्य ईश्वरीय आध्यात्मिक साधना उपासना करते थे। तो उनका पहले से यह रहा है कि वो उच्च कक्षा के धार्मिक आध्यात्मिक व्यक्ति हैं। अब उन्होंने यह बात भी बताई है कि सत्रह साल की उम्र में जब वो हिमालय गए थे, उस समय जब वो साधना करते थे, सुबह जल्दी तीन से चार बजे के बीच में उठ के वो वहाँ का जो बर्फीला ठंडा पानी है उनसे वो स्नान करते थे और वहाँ पे दिव्य आध्यात्मिक उपासना साधना करते थे। अब देखो, आ, किसी को यह लगेगा, ठीक है, आ, बहुत सारे लोगों ने मुझे बताया अभी कि क्या ये धार्मिक आध्यात्मिक विवेचन विश्लेषण, पर भाइयों बहनों समझ लो, ये मैं ऐसे ही नहीं कर रहा हूँ, गारंटी रिस्पॉन्सिबिलिटी है मेरी खुद की। और यह चीज़ कोई भी धर्म और अध्यात्म मार्ग में जो चलने वाला इंसान हो वो यह आसानी से समझ सकता है। आप मोदी जी को पीएम पद से एक तरफ हटा लो, ठीक है, आप ये, ये समझ लो कि वो पीएम नहीं है पर एक नॉर्मल व्यक्ति है। और वो नॉर्मल व्यक्ति की आप बुक पढ़ोगे, उनके पोएम्स पहले की पढ़ोगे, उनका पहले का जीवन देखोगे, अभी का जीवन देखोगे, वो जो बात करते हैं, मंत्रोच्चार करते हैं, मंदिर जाते हैं, तो सब दिखावे के लिए सारी चीज़ें नहीं रहती, क्योंकि ये तो काफ़ी सालों से उनका चल रहा है, जब RSS प्रचारक थे तब से। तो आसानी से यह चीज़, अब मैं आगे उनके जो काव्य उन्होंने जो लिखा हुआ है उसका विश्लेषण करूंगा, उस समय मैं सारे रेफरेंस दूंगा, तब आपको पता चलेगा कि ये सारी चीज़ें मैं क्यों बोल रहा हूँ और क्यों बता रहा हूँ ऐसा है। तो पीएम पद पे वो है, ठीक है, पर साथ ही साथ वो पहले तो वो बोला जाए तो बड़े ही उच्च कक्षा के धार्मिक आध्यात्मिक व्यक्ति है। भगवान से हम प्रार्थना करें कि हे भगवान, हे गुरु हरि, मोदी जी को बहुत ही आप धार्मिक आध्यात्मिक जो भी है आशीर्वाद आप प्राप्त करवाओ, शक्ति दो, माँ भारती की सेवा करें, विश्व की सेवा करें, जो चीज़ वो पाना चाहते हैं वो पाए। आ, बहुत ही उनके आदर्श आ, गोल है, बहुत सारे पा चुके हैं, बहुत सारी चीज़ें वो करना चाहते हैं, हमेशा करते रहे, सबका विकास हो, सबका साथ, सबका विश्वास, और विश्व कल्याण की भी उनकी भावना है, वो भी चरितार्थ हो, वो भी सिद्ध हो। इसी शुभ संकल्प के साथ विराम लेते हैं। जुड़े रहिएगा, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए सबके साथ, और हमारा जो सनातन धर्म फैमिली है वो बढ़ाइए, Vedic Siddhi फैमिली बढ़ाइए। ओम शांति ही शांति ही शांति ही।